कृषि अर्थशास्त्रियों के 32वें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन यानी कि आईसीएआई की शुरुआत हो गई है। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। भारत में इस सम्मेलन का आयोजन पैंसठ वर्ष बाद हो रहा है। छह दिन चलने वाले इस सम्मेलन में डिजिटल कृषि और सतत कृषि खाद्य प्रणालियों का प्रदर्शन किया जाएगा। इसका मकसद अनुसंधान संस्थाओं और विश्वविद्यालयों के बीच साझेदारी को मजबूत करना, राष्ट्रीय और वैश्विक दोनों स्तरों पर नीति निर्माण को प्रभावित करना और डिजिटल कृषि और टिकाऊ कृषि खाद्य प्रणालियों में प्रगति सहित भारत की कृषि प्रगति को प्रदर्शित करना है। सम्मेलन में लगभग 75 देशों के हजार प्रतिनिधि हिस्सा ले रहे हैं। यूपी सरकार ने तहसील पर नुकसान फसलों का मुआवजा लेने वाले किसानों की लिस्ट चस्पा करने का फैसला लिया है। इसके साथ ही तहसील में एक निश्चित दिन जिन जिन किसानों को मुआवजा दिया गया है, उनके नाम अनाउंस किए जाएंगे। वहीं सरकार की ओर से ऐसे किसानों की भी लिस्ट अनाउंस की जाएगी जिन्हें मुआवजा नहीं दिया गया। इस दौरान मुआवजा ना देने की वजह भी बताई जाएगी। उन्होंने बताया कि प्रदेश के बाढ़ ग्रस्त इलाकों में लगातार क्षतिग्रस्त फसलों का सर्वे किया जा रहा है ताकि किसानों को समय से मुआवजा दिया जा सके। केंद्र सरकार ने केरल में भूस्खलन के बाद वायनाड सहित छह राज्यों में पश्चिमी घाट के लिए ईएसए मसौदा जारी किया है और 60 दिनों के अंदर सुझाव मांगे हैं। केंद्र सरकार ने केरल के भूस्खलन प्रभावित वायनाड के 13 गांवों सहित छह राज्यों में पश्चिमी घाट के छप्पन हजार आठ सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को पारिस्थितिक रूप से संवेदनशील क्षेत्र यानी कि ईएसए घोषित करने के लिए मसौदा अधिसूचना जारी की है, जिसमें राज्यों से 60 दिनों के अंदर सुझाव और आपत्तियां आमंत्रित की गई हैं। वायनाड में भूस्खलन के बाद 300 लोगों की मौत हो गई है, जबकि कई लोग घायल हो गए हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि ISRO ने ग्रुप कैप्टन Shubhanshu Shukla को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर जाने वाले अगले इंडो यूएस मिशन के लिए मैन एस्ट्रोनॉट चुना है। इस मिशन पर ग्रुप कैप्टन प्रशांत बालकृष्णन नायर भी उनके साथ होंगे। ISRO की तरफ से जारी बयान में कहा गया है कि उसके ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर ने आईएसएस के लिए अपने चौथे मिशन के लिए अमेरिका के एक्सिओम स्पेस इंक के साथ अंतरिक्ष उड़ान समझौता किया है। लखनऊ के त्रिवेणी नगर के रहने वाले शुभांशु को 2006 में फाइटर पायलट के रूप में नियुक्त किया गया था। ISRO के मुताबिक राष्ट्रीय मिशन असाइनमेंट बोर्ड द्वारा Shubhanshu Shukla और प्रशांत बालाकृष्णन नायर को प्रमुख और बैकअप मिशन पायलट के रूप में सिफारिश की गई है। नियुक्त किए गए क्रू सदस्यों को बहुपक्षीय क्रू ऑपरेशन पैनल यानी कि एमसीओपी द्वारा अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए उड़ान भरने की मंजूरी दी जाएगी। ISRO ने कहा है कि दोनों अंतरिक्ष यात्री अगस्त 2024 के पहले सप्ताह से मिशन के लिए अपना प्रशिक्षण शुरू करेंगे।
पटना के ज्ञान भवन में दो दिन का मखाना महोत्सव शुरू हो गया है। इसका मकसद मखाना उत्पादन के आधुनिक तकनीक से किसानों को रूबरू कराना, मखाना व्यापार के नए आयाम को खोजना और विकसित करना है। इसके साथ ही मखाना के औषधीय और पोषक गुणों के प्रति लोगों को जागरूक भी किया जाएगा। इस महोत्सव के जरिए किसान अपने उत्पाद से जुड़े राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजार की पूरी जानकारी भी ले सकेंगे। देश के कई राज्यों में भारी बारिश हो रही है। पहाड़ पर बारिश से सबसे बुरा हाल है। उत्तराखंड से लेकर हिमाचल प्रदेश तक बारिश के कारण कई लोगों की जान चली गई है। भारत मौसम विभाग यानी कि आईएमडी ने मध्य महाराष्ट्र और पूर्वी मध्य प्रदेश में अधिक बारिश के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश, केरल, उत्तराखंड, कोंकण, गोवा, गुजरात, राजस्थान, कर्नाटक, असम और मेघालय सहित देश के कई हिस्सों में भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। अगले 24 घंटों के दौरान झारखंड, उत्तरी छत्तीसगढ़, सिक्किम, असम, पश्चिम बंगाल, विदर्भ, उत्तर तेलंगाना, दक्षिण और पश्चिमी राजस्थान और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। पूर्वोत्तर भारत, बिहार, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पंजाब के कुछ हिस्सों, हरियाणा, केरल और लक्षद्वीप में हल्की से मध्यम बारिश संभव है। लद्दाख, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और आंतरिक कर्नाटक में हल्की बारिश संभव है। मौसम विभाग ने पूर्वी और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पूरे एक सप्ताह बारिश होने की संभावना जताई है। आईएमडी ने आज यूपी के सोनभद्र, मिर्जापुर, चंदौली, वाराणसी सहित कई जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में भी हल्की से मध्यम बारिश होने की उम्मीद है। मौसम विभाग ने यूपी के सोनभद्र, मिर्जापुर, चंदौली, वाराणसी, संत रविदास नगर और उसके आसपास आंधी के साथ भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। इन जिलों के अलावा बांदा, चित्रकूट, प्रयागराज, प्रतापगढ़, मिर्जापुर, वाराणसी, लखनऊ, रायबरेली, शामली, बागपत, गाजियाबाद, बुलंदशहर, अलीगढ़, हाथरस, कासगंज, आगरा, फिरोजाबाद, इटावा, बिजनौर, अमरोहा में बारिश के साथ ही बिजली गिरने की भी चेतावनी दी है।